हमारे सामने कुछी दिनों में हिंदुस्तान का चुनाओ है दो विचार धाराओं की लड़ाई है एक तरफ कॉंग्रेस पार्टी दूसरी तरफ बीजेपी आरेसेस नरेंद मुदी हम देश को जोडने का काम करते हैं सब धर्मों को सब लोगों एक साथ लाते हैं प्यार भायचारे की बात करते हैं और बीजेपी आरेसेस जहां भी जाती है नफरत विलाती है एक धर्म को दूसरी धर्म से लडाती है एक भाशा को दूसरी भाशा से लडाती है और नफरत विलाती है और बंगॉल की हालत आप से बहतर कोई नहीं जानता है बंगॉल में पिछले सानों जे क्या हो रहा है कितना विकास हो रहा है आप जानते हो मुझसे बहतर आप जानते हो नरेंद्र मोधी जी अपने भाशनों में दिन भर जूट बोलते रहते हैं जहां भी आते हैं कुछ ना कुछ जूट बोल देंगे दो करोड युवाओं को एक साल में रोजगार दे दूँगा पंद्रा लाख हर बैंक अकाउंट में नरेंद्र मोधी डाल देगा किसान की दिन भर मादद करेगा आपको याद होगा जब नरेंद्र मोधी प्रधान मंत्री बन रहे थे 2014 गा चुनाव था उन्होंने कहा मैं प्रधान मंत्री नहीं बनना चाहता हूं मैं शोकीदार बनना चाहता हूं चोरी करने के बाद चोरी करने के बाद पकड़े जाने के बाद चौकीदार कहता है हम सब चौकीदार पूरा देश चौकीदार अरे मोधी जी सबसे पहले एक बात समझिये गरीबों के घर में चौकीदार नहीं होता है चौकीदार सिरब अमीरों के घर में होता है किसान के घर में चोकीदार नहीं मिलेगा बेरोजगार युगा के घर में चोकीदार नहीं मिलेगा चोटे दुकानदार के घर में चोकीदार नहीं मिलेगा अनिलम्बानी के घर में चोकीदार मिलेगा हाँ तो आपने चोकीदारी की अने लंबानी की चोगीदारी की मेरुल चोकसी की चोगीदारी की निर्व मोधी की चोगीदारी की ललित मोधी की चोगीदारी की विजे मालिया की चोगीदारी की भाई और में और नरेंद्र मोधी ने अने लंबानी को तीस हजार करोर रुपए आपके खून पसीना का पैसा दे दिया जहां भी जाते हैं देशबक्ती की बात करते हैं देशबक्ती की बात करते हैं और फिर एरफ़ोर से 30,000 करोर रुपए लेकर अनिलंबादी को दे देते हैं राफाइल के बारे में थोड़ा समय आपको बताना चाहता हूँ राफाइल हुआजास का नाम सुना है आपने सुना है? सुना है यूपियस सरकार में निन्ने लिया था एरफोर्च को हुआजास की ज़रूरत 526 करोर रुपए एक हुआजास 126 हुआजास करीदने थे और हवाई जास को ह んदुस्तान test को लिमिटेड हिंदुस्तान में बनाती उपिए गंइद्रे था नरेंद्र मोधी प्रधार मंत्री बनते हैं हवाई जास में फ्रांच जाते हैं उनके साथ अनिल अमपानी पैरिस फ्रांच जाता है और नरेंद मोदी स्वयम राफाइल के कॉंट्रैक को बदल के तीस हजार करोर रुपए चोरी करके आने लंबानी के जेब में डाल देता है फ्रांस का राश्ट्रोपधी कहता है यह देखो यह रहा यह हवाई जिहास 526 करोर रुपए का है नरेंद मोदी जी ने 1600 करोर रुपए का गरीदा है फ्रांस का राश्ट्रोपधी कहता है हिंदुस्तान के चोकिदार ने मुझे बता दिया कि अगर फ्रांस की कंपनी को हवाई जिहास बेचना है तो अने लंबानी को कॉंट्राइक देना पड़ेगा चोकिदार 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 अब चोकिदार ने आप सबसे वाईदा किया था रोजगार मिलेदा किसानों की मदद होगी यहां किसी को ममता जी ने नरेंद्र मोदी जी ने रोजगार दिया है हाथ उड़ा के दिखा दो कोई है यहाँ पे कोई नहीं है मुझा बताईए ममता जी ने पिछले सालों में विकास का यहाँ क्या काम किया मुझे बताओ कुछ किया यहाँ पे युवाओं को रोजगार मिला किसानों की मदद हुई हाँ तो एक तरफ नरेंद्र मोदी जी जूटी बात बोलते है दूसरी तरफ यहाँ आपकी चीफ मिनिस्टर वाइडे उपर वाइडे करते रहते हैं मगर आपका यहाँ कुछ नहीं होने वाला है अच्छा यहाँ पे आपने कॉंग्रेस को वोट दिया है हर दम कॉंग्रेस को वोट दिया आपने इस बार यहाँ एक व्यक्ति ने आपको दोका दिया है न दिया है न आप इसको याद रखिए भूलिया मत इसको यह याद रखिए कि यहाँ आपको कॉंग्रेस के पुराने कैंडिडेट ने दोका दिया है विचारदारा भी लड़ाई है और यहां गबाब में आकर गर के उन्होंने आपको दोका दिया है और इस बात इस बात को आप बिल्कुल भूलना मत यह कॉंग्रेस का गड़ है और उनको आप याद दिलाईए कि धोका देकर बिंगॉल में काम नहीं किया जा सकता है थोड़ा सा मैं आपको कॉंग्रेस पार्टी के बारे में बताना चाहता हूँ पिछले पाच सालों में नरेंद्र मोदी ने सारे तीन लाग करों रुपए पंद्रा लोगों का कर्जा माप किया है पंद्रा लोगों को उन्होंने सारे तीन लाग करों रुपए कर्जा माप करके दिया है और हिंदुस्तान का किसान, बेंगोल का किसान बिर भर नरे नमोदी से कर्जम आफी मंगता है और नरे नमोदी, अरुन जेटली मंतब एनरजी आपका कर्जम आफ नहीं करती है मध्यप्रदेश, राधिस्तान, चतिसगर में चुना हुआ अपने बाशन में मैंने वहाँ साफ बोल दिया कुछ भी हो जाए, आस्मान बढ़ जाए दस दिन के अंदर किसान का कर्जम आफ इन तीन स्टेट्स में हो जाएगा दस दिन नहीं लगे, दो दिन के अंदर चतिसगर, राजिस्तान, मद्यप्रदेश के हर किसान का कर्जम आफ हो गया चतिसगर में दान के लिए 2500 रुपे किसान को दिया जाते है आदिवासियों की मदद, उनकी जमीन की रक्षा, किसानों की जमीन की रक्षा होती है बिंगौल में एक व्यक्ति, एक व्यक्ति पूरे के पूरे बिंगौल को चलाते है ना किसी से बात करती है, ना किसी से पूछती है, जो उनके मन में आता है, वो कर देती है कि अब बंगॉल की कोई आवाज नहीं है कि अब बंगॉल की जंता कि आवाज नहीं होनी चाहिए कि सिरुब एक व्यक्ति को आपका पूरा प्रदेश चलाना चाहिए कॉंग्रेस पार्टी के कारे करताओं को दबाये जाता है मारा जाता है पिता जाता है दिन भर Congress Party को यहां मारा जाता है और हमारे प्यारे जो कारे करता है जो विचारदारा की लड़ाई लड़ते हैं मैं उनको दिल से प्यार से धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आप हर रोज आप हर रोज Congress Party के लिए लड़ते हो आंधी में, तुफान में, बारिश में कॉंग्रेस पार्टी का कार्य करता है हर रोज कॉंग्रेस पार्टी के लिए खड़ा होता है मैं दिल से आपको धन्यवाद करना चाहता हूँ आप पीछे मत अठिये आप दरिये मत हम आपके साथ है, दिल्ली में सरकार बनने वाली है फिर आप देखना क्या होता है आपने बहुत कुछ से लिया है और बिंगॉल की जनता से कहना चाहता हूँ आपने बहुत कुछ से लिया पहले आप लड़ फ्रंट से मारफिट काते थे अब आप ममता जी की पार्टी से प्रिनुमूल कॉंग्रेस के राज में दुखी हो किसानों के लिए कुछ नहीं किया जाता है युवाओं के लिए कुछ नहीं किया जाता है बेरोजगारी बेरोजगारी दाएं बाएं सब जगे बेरोजगारी मगर भाशन चलते या आते हैं ममता जी के दिन बार भाशन चलते याएंगे अच्छा बाई बताओ ममता जी ने आपके लिए क्या किया मुझे बताओ एक बाद बता दो किसान का कर्दमाफ किया युवाओं को रोजगर दिया छोटे दुकंदारों की मदद की दूसरी तरफ नरेंद मोदी आठ बजे रात को पता नहीं क्या हो गया उस दिन आठ बजे रात को कहते हैं पांच सो रुपे का नोट, हजार रुपे का नोट मुझे अच्छा नहीं लगा, उसको मैं रद्धी कर रहा हूँ खतम कर रहा हूँ जो रोजगार था, वो भी नश्ट कर दिया भाई और बहनों, देश के प्रदान मंत्री ने पांच साल में 45 साल से सबसे ज़ादा बेरोजगारी आज कर दी पूरे देश में सिरफ बेरोजगारी करोणों यह वा बेरोजगार चोटे दुकानदार नश्ट हो गए, खतम हो गए चोटे बिजनेस, मिडल साइज बिजनेस खतम हो गए उसके बाद प्रदान मंत्री कहते है प्रदान मंत्री कहते है अब मैं गबबर सिंग टैक्स लागू करने जा रहा हूँ पांच अलग अलग टैक्स आज तक छोटे दुकानदारों को स्मॉल मीटियम बिजनेस वालों को बात नहीं समझाई ये क्या है, जी एस्टी, गबबर सिंग टैक्स क्या है किसे को नहीं समझाई जैसे ही हमारी सरकार आएगी हम ये गबबर सिंग टैक्स को बदल के जी एस्टी में बदल दें, ये एक टैक्स होगा कम से कम टैक्स होगा, साधारन टैक्स होगा चोकिदार हमने निन्ने ले लिया है जो भी सरकारी रोजगार आज खाली पड़े है जो भी पोस खाली पड़े है उन सब को कॉंग्रस पार्टी आके एक के बाद एक, एक के बाद एक बढ़ देगी आपको बेंगॉल में हिंदुस्तान में शिक्षा नहीं मिलती स्वास नहीं मिलता हस्पताल में जाने की ज़रत पड़ती है तो पहले हमीर लोगों को लाकों रुपे जेव में डाल के देओ सब के सब सब हस्पताल प्राइबिटाइज कर दिये गए है कॉलिजिज युनिवर्सिटीज में आप अपने बचों नहीं बेच सकते सारे के सारे प्राइबिटाइज कर दिये हैं लाग और पहले जाल जेर से डाल के दो सरकार का काम, शिक्षा का काम होता है, स्वास का काम होता है हम बिंगॉल में बाकी देश में युनिवर्सिटी कॉलिजिस का जाल बिचा देंगे सरकारी युनिवर्सिटी कॉलिजिस का जाल बिचा देंगे सरकारी हस्पतालों का जाल बिचा देंगे आप बिमार होगे कम से कम पैसे में आप अपना इलाज कराता होगे स्कूल में, कॉलिज में आपके बच्चों को बेजना होगा एंजिनियर बनाने के लिए डॉक्तर बनाने के लिए लॉयर बनाने के लिए बेजना होगा कम से कम पैसे में आप बेच पाओगे कि कोई हिंदुस्तान की सरकार पैसा शिक्षा में उस वास में डालेगी और हमने एतियासिक निन्ने ले लिया है देखिए नरेंडर मोदी करोरो लुपे अमीर लोगों देता है हमने निन्ने ले लिया है कि इंदुस्तान के हर गरीब व्यक्ति को हम उसके बैंक अकाउंट में सीधा पैसा डाल देंगे minimum income guarantee का हमने निन्ने ले लिया है कम से कम आमदनी इंदुस्तान के हर नागरे के लिए मतलब मतलब हमने एक minimum कम से कम आमदनी की लाइन बनानी है कहेंगे कि इतने रुपए की लाइन है इतने रुपए हिंदुस्तान के कम से कम आमदनी होगी और फिर जो भी उस आमदनी की लाइन से नीचे होगा चाहिए वो मैला हो पुर्श हो किसी भी state का हो कोई भी भाशा बोले किसी भी दर्म का हो सीधा ने सीधा उसके बैंक अकाउंट में कांग्रेस पार्टी की सरकार डाइरेक्ट पैसा डाल देगी गरी ने किलाव हम ऐसे लड़ाई लड़ेंगे यहाँ पे यहाँ पे आप आम हुगाते हो आपका जो रेश्यम में मशूर है यहाँ पास में बिलकुल खेट के पास में हम आम को प्रोसेस करने की फैक्टरी लगाएंगे कि आप अपना आम आप अपना आम डायरेक्ट सीधा उस फैक्टरी में बेचो और पिर उस फैक्टरी से आपका आम अलग-अलग प्रोडक्स आम के प्रोडक्स बाकी हिंदुस्तान में बाकी दुनिया में जाए उसके लिए हम बड़ी-बड़ी सडके बनाएंगे और आपको जब आप अपने आम को फैक्टरी में बेचोगे आपको सही दाम मिलेगा जो आपके खून पसीने के लिए आपको मिलना चाहिए वो मिलेगा आप यहाँ इतनी बड़ी भीड है आज इतनी दूर दूर से आए इसके लिए मैं आपको दिल से प्यार से धन्यवाद कहना चाहता हूँ आपने हमेशा कॉंग्रेस पार्टी का समर्थन किया है आपने हमेशा हमें प्यार दिया है हर बार आप कॉंग्रेस पार्टी के साथ कड़े होते हो और मैं इस बात को जिन्दगी भर नहीं भूलने जाऊँगा जिन्दगी भर नहीं भूलूँगा कि यहाँ कॉंग्रेस पार्टी की हर समय क्या अच्छा वक्त हो खराब वक्त हो आप लोग हमारे लिए खड़े होते हो आते हो मीटिंग में आते हो और फिर वोट रेते हो बटन दबाते हो मैं इसको कभी नहीं भूलने वाला हो और हिंदुस्तान में जब सरकार बनेगी दिल्ली में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार बनेगी तो आप याद रखना ये बात मैं नहीं भूलने वाला हो और जो भी आपकी जरुवत होंगी चाहे वो रोजगार की बात हो किसान की बात हो खेट की बात हो जो भी मैं आपकी मदद कर सकूँ जब तक मैं हूँ मैं मदद आपकी करूँगा ये पुराना रिष्टा है दिल का रिष्टा है ये प्यार का रिष्टा है, राजनेतिक रिष्टा नहीं है और देखिए, अन्थ में मैं आपको कहना चाहता हूँ आपने बिंगॉल में, बिंगॉल की युवाओं से कह रहा हूँ, बिंगॉल की जंता से कह रहा हूँ आपने सालों CPM को देखा उन्होंने एक संगठन की सरकार चलाई, बिंगॉल का विकास नहीं हुआ फिर आपने ममताजी को चुना, और आपने आज बिंगॉल का हाल देखा है जो अतियाचार CPM के समय होता था, वो ही अतियाचार आज ममताजी के समय हो रहा है उस वक्त एक संगठन के लिए सरकार चलाई जाती थी, आज एक व्यक्ति के लिए सरकार चलाई जा रही है तो यहाँ जब तक कॉंग्रेस पार्टी की सरकार नहीं आएगी बेंगोल में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार नहीं आएगी कब तक बेंगोल में प्रगती नहीं हो सकती है और हम पुरा दम लगाएंगे पुरा दम लगाएंगे कि बंगोल में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आए बंगोल में हमारा कॉंग्रेस पार्टी का जंडा लराए हमारे कार्य करता हो मैं आपसे वाइदा करता हू कि बंगोल में कॉंग्रेस पार्टी लरके अपनी सरकार बना के निखाएगी आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जेहिन